हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने Kulhad Wala Doodh बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं हम। ये मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है। जब तक दूध उबलता है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। ड्राई फ्रूट को कट कर लेंगे। ये मैंने भीगे हुए बादाम लिए हैं, pista और ये kesar। Kesar में हम थोड़ा सा दूध डाल के रख देंगे और बादाम पिस्ते को बारीक कट कर लेंगे। बादाम को हमने पहले भिगो के रख दिया था और इसके छिलके हटा दिए हैं। इन्हें बिल्कुल बारीक कट करना है। अगर आप गर्मियों में बना रहे हैं तो इसे चिल्ड सर्व करें, फ्रीज में रखकर ठंडा ही सर्व करें। और सर्दियों में अगर आप इसे पीना चाहते हैं तो इसे गर्म सर्व करें। जैसे आपकी इच्छा हो, गर्म ठंडा किसी भी मौसम में हम इसे पी सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा healthy और टेस्टी होता है। बादाम मैंने कट कर लिए हैं, इसी तरह से हम पिस्ते भी कट कर लेंगे। अब दूध में उबाल आ गया है और हमारे ड्राई फ्रूट भी कट हो गए हैं। अब हम कटे हुए ड्राई फ्रूट इसमें मिक्स कर देंगे और kesar वाला दूध भी डाल देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ड्राई फ्रूट डाल दिए, kesar वाला दूध भी डाल देंगे। अब इसको हम पकने देंगे। अब हम इसमें elichi powder डालेंगे एक चम्मच, वो मैंने पीस के रखी हुई है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। ड्राई फ्रूट कम ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं। अब ये elichi powder भी मिक्स हो गया है। अब हम इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी मिक्स करेंगे और चीनी को घुलने तक हम इसे पकने देंगे।
अब ये मैंने चीनी भी इसमें ऐड कर दी है और चीनी को घुलने तक इसे हम पकने देंगे। अगर आप गर्म सर्व करना चाहते हैं तो इसे तुरंत कर देंगे। अगर आपको इसे ठंडा सर्व करना है तो इसे ठंडा करके फ्रीज़ में रखकर तब हम इसे सर्व करेंगे। इसे किसी भी मौसम में पी सकते हैं, गर्मी में, सर्दी में, जैस जब भी आपकी इच्छा हो। ये पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। अब ये हमारा Kulhad Wala doodh बनकर तैयार हो गया है। Thank you.